ओम शांति। आज के ईश्वरीय वरदान, जो कि 10 जून का वरदान है, आज परमपिता परमात्मा हमें सिंपथी अपनाने के लिए कह रहे हैं, ताकि हम औरों को तन से, मन से, धन से उनको हम संतुष्ट कर पाएं। तो देखें परमात्मा कहते क्या है सिंपथी के बारे में। परमात्मा कहते हैं रूहानी सिंपथी द्वारा सर्व को संतुष्ट करने वाले सदा संपत्तिवान भवा। संपत्तिवान कैसे बन सकते हो आप सिंपथी दिखा करके? देखते हैं, इसी चीज को एक्सप्लोर करते हैं। बाबा कहते हैं आज के विश्व में संपत्ति वाले तो बहुत हैं, धन संपत्ति तो है काफी लोगों के पास में, लेकिन सबसे बड़े से बड़ी आवश्यकता सिंपथी संपत्ति है सिंपथी की, जो कि किसी के पास नहीं है। आज इंसान एक दूसरे से नाराज है, आज एक इंसान दूसरे से घृणा कर रहा है, ईर्ष्या कर रहा है, नफरत कर रहा है। ये तो किसी के अंदर शांति या संतुष्टता की कोई एनर्जी तो हुई नहीं। तो इस ऊर्जा को कैसे बढ़ाएं? सिंपथी से। चाहे गरीब हो चाहे धनवान हो, लेकिन आज सिंपथी नहीं है, एक दूसरे के प्रति भी नहीं है और अपने प्रति भी नहीं है सिंपथी किसी को। हर कोई अपने आप को बहुत सीरियस लेता है। जब हम कम्पीट करते हैं, हम किसी से ईर्ष्या रखते हैं, घृणा रखते हैं, जब हम किसी से तुलना करते हैं, तो वो सिंपथी नहीं हुई ना अपने प्रति। वो तो आप अपने आप को कोसते हो कि आप उससे बेटर क्यों नहीं हो, वो आपसे बेटर क्यों है, अपने आप को छोटा मानना, तो अपने साथ भी सिंपथी नहीं आज लोगों के पास। आपके पास सिंपथी की संपत्ति है जो कि हमें आध्यात्म सिखाती है। इसलिए किसी को और भले कुछ भी नहीं दो, आप चाहे धन से मदद ना कर पाओ, किसी को आप तन से मदद ना कर पाओ, लेकिन सिंपथी से सबको संतुष्ट कर सकते हो। आपकी सिंपथी ईश्वरीय परिवार के नाते से है। इस रूहानी सिंपथी से तन, मन और धन की पूर्ति कर सकते हो। किसी को कोई प्रॉब्लम है, किसी के पास में धन की, तन की, मन की पूर्ति नहीं है, कोई धन से आबाद है लेकिन मन से बर्बाद है, इमोशनली बर्बाद है, तो आप उसको कैसे मदद कर सकते हैं? आप उसको किसी से ईर्ष्या दिलवा करके या किसी और से कंपेयर करना, इसकी आदतें छुड़वा करके आप उसको सिंपथी दिखा सकते हो। लेकिन स्टार्टिंग से ही अगर आपने उसको ज्ञान देना शुरू कर दिया तो वो सिंपथी नहीं हुई, आप उसको कनेक्ट नहीं कर पा रहे हो, आप उसको ज्ञान दे रहे हो, आप उसको विजडम दे रहे हो, लेकिन उसको विजडम की जरूरत नहीं है उस समय। उस समय उसके अंदर की पीड़ा कोई सुन ले, मेरे अंदर जो दुविधा है वो कोई सुन ले। पहले सुनने वाले बनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें स्पिरिचुअलिटी यही सिखाती है कि किसी को ज्ञान देना इतना ज़रूरी नहीं है, जबकि उसके अंदर के जो कड़वेपन को हम अपने अंदर समा लें वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप किसी की बात सुनते सुनते किसी के साथ किसी ने बुरा किया, लेकिन आपने उसको समाया नहीं, मतलब क्या हुआ, आपने जिसने जिसके साथ बुरा किया उसकी बात सुनते हुए अगर आपने किसी की निंदा करनी, आपने कहा नहीं बहुत ही गंदा किया तुम्हारे साथ इस इंसान ने, ऐसे ही लोग होते हैं, आज के लोग ही ऐसे ही हैं, वो इंसान ऐसे ही, वो परिवार ही ऐसा है, ये सिंपैथी नहीं हुई, ये आपने उसके अंदर और कड़वाहट और ईर्ष्या और घृणा पैदा कर दी। तो spiritualsympathy क्या है, जिसमें कि हम कहते हैं ना कि सांप भी मर जाए लेकिन लाठी भी ना टूटे। तो कहते क्या है कि किसी और के साथ में संबंध भी ना टूटे और जो इंसान है वो शांत भी हो जाए और उसका मन साफ हो जाए, दिल साफ हो जाए। वो रियल सिंपैथी हम आज एक दूसरे को अगर दिखाएं तो आज पूरे परिवार में, आपस में, आसपास सोसाइटी में एक दूसरे से ईर्ष्या, घृणा, नफरत कम हो जाए। ये सिंपैथी क्या है, इसको आप आकर के ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में आप सीख सकते हैं, ताकि पहले आप इस गुण को अपनाएं अपने लिए, अपने आप से सिंपथाइज भी करें और औरों के साथ भी आप सिंपथाइज कर पाएं। इसी के साथ ओम शांति।